एक तरफ जहां गाजा के भीतर इसराइल और हमास के बीच लड़ाई और भी ज्यादा भीशन हो चुकी है वहीं दूसरी तरफ वेस्ट बैंक में भी इसराइली सेना पर हमास के लड़ा के ताबर तोड हमले कर रहे हैं और इसी वज़ा से अब आईडियफ के हातों से हालात का पहर होते जा रहे हैं पहले गाजा फिर उत्तरी इसराइल और आप वेस्ट बैंक जी हां इसराइली सेना चौथर्फा हमलों से बूरी तरह से बैक फूट पर आ चुकी है वेस्ट बैंक जैसे इलाके में जहां उसकी पकड़ मजबूत मानी जाती थी अब आईडियफ को वह भी मू की खानी पड़ रही है दरसल आईडियफ वेस्ट बैंक के दक्षणी तुबस के अलफरा कैम से बाहर वापस लोट गई है यहां पर अलकसा ब्रिगेड ने इसराइली सेना के ऊपर आईडिय ब्लास से बहुत बड़ा हमला किया था जिसकी वज़ा से आईडियफ को भारी नुकसान हुआ है दरसल 20 जून 2024 को आईडियफ इस इलाके में घुसाई थी और उसके बाद उसने ताबर तोड हमले शुरू कर दिये थे लेकिन इन हमलों के बीच वहां मौझूद प्रतिरोधी लड़ाकों ने आईडियफ के ऊपर हमले करने शुरू कर दिये थे जि इसमें आईडियफ के वाहन पीछे हटते हुए नजरा रहे हैं और इसको लेकर लिबनानी मीडिया हाउस अलमयादीन ने अपनी एक रिपोर्ट में कहा कि आईडियफ ने सुरीफ में भी छापे मारी की थी जो उत्री अल-खलील में है बड़ी बात यह है कि इस पूरी इसलेटिव काउंसिल के मुख्या है आईडियफ ने उन्हें उनके घर अल-खलील से कुछ दिन पहले भी उठाया था हाला कि उस वक्ट उन्हें रिहा कर दिया गया था आपको बता दे कि इसराइली सेना वेस्ट बैंक के कई गाओं में ऑप्रेशन चला रही है दजरुसिलम पोस्ट के मुताबिक आईडियफ दक्षनी टुबास के आलफ़रा और नबलुस के ताल इलाके में ऑप्रेशन चला रही है इन इलाकों के अलावा ऐसी खबरे आई है कि आईडियफ उत्री जरुसिलम के उत्री कलांदिया में भी प्रतिरोधी लड़ाकों के खिलाफ ओप्रेशन चला रही है दरासल आईडियफ की रणनीती है कि वो गाजा में चल रही जंग का असर वेस्ट बैंक पर नहीं आने देना चाहती क्योंकि अगर ऐसा हुआ तो उ कि वेसी हैंड़श